आप देख रहे हैं KNOWING OURSELVES. तो चलिए बढ़ते हैं आज की इस कहानी की ओर। आज मैं अपने बचपन की वो कहानी शेयर करने वाला हूँ जिसे सुनकर आपके पैरों के तले ज़मीन खिसक जाएगी कि ऐसे भी हो सकता है। बचपन में अक्सर बच्चे स्कूल की छुट्टियों के बाद अपनी नानी माँ और रिश्तेदारों के घर जाया करते हैं। मुझे भी बहुत शौक़ था, मैं भी अपनी नानी माँ के घर जाया करता था। मेरी नानी गांव में रहती थी। तकरीबन मैं दस या ग्यारह साल का होऊंगा जब मैं आखिरी बार अपनी नानी माँ के घर गया था। अब आप भी सोच रहे होंगे कि ऐसा क्या हुआ, वो आखिरी बार था। आज भी वो किस्सा याद करता हूँ तो मुझे नींद नहीं आती। आखिरी बार जब मैं अपनी नानी माँ के घर गया था तो उनके गांव में किसी की मौत हो गई थी और तब उनका संस्कार चल रहा था और मुझे इतनी समझ नहीं थी, तो मैं वहाँ पर भाग के देखने के लिए गया तो मेरी नानी मुझे वहाँ से खींच के ले आई। मैं बार बार पीछे मुड़कर देख रहा था, मानो जैसे कोई मुझे पीछे से बुला रहा हो। जब मैं खेल कूद कर सो रहा था तो वही जगह मुझे मेरे सपने में दिखने लगी और मैं उठकर वहाँ पर चला गया। जब मेरी नानी उठी तो वो मुझे ढूंढने लगी। समर, कहाँ हो समर? ढूंढते ढूंढते सुबह हो गई और मैं अपनी नानी को उसी कब्र के ऊपर सोया हुआ मिला। मेरी नानी ये देखकर डर गई। नानी ने मुझे उठाया, समर, समर जल्दी उठ, और मैं उठ गया। तुम यहाँ पर क्यों सोए हुए हो? मैंने बोला, नानी मुझे कुछ नहीं पता, मैं यहाँ पर कैसे आया। मेरी नानी मुझे घर ले आई थी। धीरे धीरे मेरे शरीर पर नील पड़ना शुरू हो गया था। घर वाले भी बहुत परेशान थे। मुझे सपने में हर रोज़ वही जगह दिखाई देती थी और मैं सुबह उसी कब्र पर सोया हुआ मिलता था। ये देख नानी ने गांव के बाबा को घर पर बुलाया। जब बाबा ने मुझे देखा तो ऐसी बात बोली जिसे सुनकर मेरी नानी सुन्न पड़ गई। बाबा ने बताया, इस बच्चे ने मरते हुए आदमी को पीछे मुड़कर देख लिया था। वो दिन भी अमावस्या का था और आज उसका दूसरा पैर उसकी आत्मा के जाने का वक्त है और वो इसको भी साथ लेके जाएगा।
अगर तुम इसको आज रात से पहले गांव से दूर भेज दोगे तो इस बच्चे की जान बच जाएगी और दोबारा इसे कभी भी इस गांव में मत लेकर आना। मैं बहुत डरा हुआ था। हमारे पास सिर्फ आधा घंटा था। हमें आधे घंटे में उस गांव से बाहर निकलना था। मेरी नानी मुझे वहाँ से जल्दी जल्दी लेके चली गई और बाबा पीछे से उस आत्मा को जितनी देर के लिए रोक सकते थे, रोकने की कोशिश कर रहे थे। किस्मत अच्छी कह लो या फिर चमत्कार कह लो, मेरी नानी का प्यार मेरे प्रति जो था, उस दिन मैं गांव से बाहर निकल ही गया और बच गया। आज मेरी नानी भी मेरे साथ यहाँ पर रहती है। आज भी मैं उस गांव में जाने से बहुत डरता हूँ। इसी के साथ हमारी आज की कहानी यहीं पर ख़त्म होती है। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आपके लिए और भी ऐसी वीडियोस लाता रहूँगा। Thank you.